दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है एक और ऐसे रोचक टॉपिक में। हमारे व्यवहारिक जीवन में हम बहुत लोगों से मिलते हैं और पाते हैं कि हमें बहुत लोग पसंद नहीं आते। क्यों? क्योंकि उनका, उनकी मानसिकता जो है, उनकी प्रवृत्ति जो है, उनकी प्रकृति जो है, वो थोड़ी सी विकृत होती है, या वो हमसे परे होती है, या फिर हमारी समझ से परे होती है। इस वजह से हम कई बार ऐसे लोगों को अपने से दूर कर लेते हैं, रिश्ता ही नहीं बना पाते हैं। तो ऐसा ही कुछ एक रोचक टॉपिक लेकर मैं आज आपके सामने आया हूँ, और वो टॉपिक है कि आचार विचार एवं व्यवहार। तो जो मानसिकता हमें अच्छी नहीं लगती है लोगों की, वो व्यवहार ही होता है जो व्यवहार के रूप में हमें सबसे पहले मालूम पड़ता है। अब समझिए व्यवहार कहाँ से आता है। व्यवहार कहीं ना कहीं से तो आता होगा। तो व्यवहार जिस चीज़ पर डिपेंड करता है वो है विचार, यानी थिंकिंग। और थिंकिंग किस पर डिपेंड करती है? आपकी अपब्रिंगिंग पर, आपके एक्सपीरियंसेस पर, आपकी माँ-बाप पर, आपकी शिक्षा प्रणाली पर, और ओवरऑल आपकी नैतिकता पर। जी हाँ, वो नैतिकता जो आप रोज़मर्रा की ज़िंदगी में सीखते जाते हैं, सही क्या गलत क्या। तो यदि आप सीढ़ी देखें, आचार विचार और व्यवहार आता कहाँ से है? आचार से आता है, फिर विचार में बदलता है, और विचार जो अंदर घर करता है वही व्यवहार में एक दिन दिखाई देता है। तो जो एक्शन है वो आज हम समझने जा रहे हैं। मैं सिर्फ आपको ये बताने वाला हूं कि कुछ कोड्स हैं जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में पाए जाते हैं, उनको हम कैसे इंटरप्रेट करें। बस मेरा मकसद आप तक वो इंटरप्रिटेशन लाना है, ताकि आप बाहर से अपनी पर्सनालिटी तो अच्छी रखते ही हैं, अंदरूनी भी थोड़ी और अच्छी रख ले। आप जैसे आप फिजिकली स्ट्रांग है वैसे आप मेंटली भी स्ट्रांग हो जाएंगे, और दोनों यदि स्ट्रांग रहे तो फिर आपको कौन रोकता है प्रगति पथ पर आगे बढ़ने के लिए। आइए इसका एक सफर तय करते हैं। मैं हूं मनीष नायर, स्किल इन्फ्लुएंसर, जो आज आपके लिए आचार विचार और व्यवहार का ये पार्ट लेकर आया हूं। जितना आप छुपाएं उतना दिखाई दे, जितना आप दबाएं उतना वो बढ़े। ये फीलिंग्स और इमोशंस में कुछ भी हो सकता है, चाहे फिर वो दर्द हो, प्यार हो, नफरत हो, ईर्ष्या हो, वो कुछ भी हो सकता है। लेकिन ये बात बहुत सही है दोस्तों। आइए, अगर ये आप समझ गए हैं तो मैं दूसरे पार्ट पे लेके चलता हूँ। जी हाँ, आ, कई बार हम देखते हैं कि बहुत सारे लोग हैं जो अपने आप को आ, ना जानते हुए भी बेखौफ कुछ भी बोल देते हैं। उनकी समझ सीमित होती है, लेकिन वो अपने जैसे ही मुंह खोलते हैं तो समझ में आ जाता है कि उनकी समझ क्या है। और ऐसे बहुत सारे लोग एक्चुअली इग्नोरेंट होते हैं क्योंकि उनको जानकारी नहीं होती है वो टॉपिक या वो सब्जेक्ट के बारे में या किसी व्यक्ति विशेष के बारे में। बुद्धिमान मानते हैं। और अक्सर मैंने देखा है जो वाकई में बुद्धिमान होते हैं वो अपने आप को अंडर एस्टिमेट करते हैं। वो अक्सर अपनी बुद्धिमानता एक जगह पर रखते हैं और वो कहते हैं कि चलो ठीक है, अगर मैं किसी गधे से अपना सर फोड़ूँगा तो मालूम पड़ेगा कि मैं ही गधा कहलाऊँगा, ऐसी कहावत है। और यदि आपने पत्थर से सिर फोड़ा तो क्या निकलेगा? खून ही निकलेगा ना साहब। ऐसे बुद्धिमान लोग समझते हैं और शायद छोड़ देते हैं, लेकिन इस जितने आप बढ़ते हैं उम्र में, आगे बढ़ते जाते हैं, उम्र का तकाजा ये कहता है कि आपने धूल, धक्का, धूप और धोखा बहुत देख लिया साहब। जब आपने इतना कुछ देख लिया तो फिर आपको ये जो विश्वास का पात्र है ये आसानी से मिलेगा क्या? नहीं मिलेगा। तो जैसे जैसे आप बड़े होते हैं आप वैसे वैसे विश्वास कम पाते हैं लोगों में, आप विश्वास को ज़्यादा टटोलते हैं और ट्राइड, टेस्टेड एंड ट्रस्टेड वाला मामला है, वो उन्हीं के साथ अपना रिलेशन बनाए रखते हैं आप। तो ये बहुत एक अटल सत्य है जीवन का। इसके आगे कि आप जब भी ये बात सोच लें, जैसे आज का दिन इरफान खान, ये मशहूर एक्टर, ये हमारे बीच अब नहीं रहे। बड़े दुख की बात है दोस्तों, एक एक्टर जो अपनी ओरिजिनलिटी के लिए, अपनी अनकन्वेंशनल एक्टिंग के लिए इतना मशहूर हो गया था, वो इंसान, वो एक्टर जिस दिन उसे पता चलता है कि उसे कैंसर है, उसका सबसे पहला नज़रिया क्या होता है? हे भगवान, मैं आज पहली बार लग रहा है कि कोई तो भी मुझे रोक रहा है, आज पहली बार लग रहा है कि कोई रुकावट है, लेकिन मैंने आज ही शुरुआत की थी और अब तो मेरे को बहुत दूर जाना था, लेकिन अब लगता है कि शायद ये रुकावट मेरे को आगे जाने नहीं देंगी। लेकिन उनका कहा हुआ यदि मैं इस साइकोलॉजिकल फैक्ट से जोड़ूं तो बिल्कुल मैं ये बात नहीं नकारूँगा कि जो भी है आज है। आप कल के लिए सपने देख सकते हैं लेकिन कल के लिए रुक नहीं सकते हैं और रुकना भी नहीं चाहिए। इसलिए ये एक साधारण सा एक कोट है जो ये कहता है कि अपनी बाउंड्री ना बांधे, अपने आप को बाध्य ना करे, अपने आप को खुला रखे और जो करना है वो आज करे। ज़िंदगी में सबसे बड़ा अटल सत्य ये है, वो है मृत्यु। वो एक दिन निश्चित है और वो आना ही है। कब आएगी किसी को मालूम नहीं है, लेकिन आज क्यों खोते हो आप? आज के लिए जी लो, खुश हो लो और जो बांट सकते हैं आप, जो खुशियाँ बांट सकते दूसरों के साथ, वो ज़रूर बांटो। ये हमारा साइकोलॉजिकल फैक्ट कहता है। जी हाँ, अक्सर ऐसा होता है लोग रातों में नींद नहीं आती उन्हें, और नींद नहीं आती तो वो सोच में चले जाते हैं। जब सोच के सैलाब में जाते हैं तो वो पाते हैं कि उन्होंने कई लोगों का दिल दुखाया है, और वो दिल दुखाते हुए किसी को, किसी अपने को अगर याद कर लें तो अश्रु तो बहना ही है। आँसू उस बात का कि कुछ पाप का बोध हुआ है, कहीं कुछ तो गलत किया है, और वो गलत करने का या गलत बोलने का जो बोध होता है वो बहुत बड़ा होता है दोस्तों।
अक्सर ये जो रात को नींद ना आए और कोई याद सताए और अश्रु निकल के आए तो अच्छा ये होगा कि उस रात तो रो लो, लेकिन अगले दिन जाकर उस व्यक्ति से सॉरी बोल लो या गले मिल लो या रिश्ते की कहीं गुंजाइश है तो फिर वो वापस वैसा ही कर लो, क्योंकि ये ज़िंदगी बहुत छोटी है। जब आपको कोई आपका प्रिय जो सबसे ज़्यादा प्रेम करता है, आपका अजीज़ है, आपका रिलेशनशिप में है, तो वो व्यक्ति यदि आपको इग्नोर करने लगे, आपसे दूर जाने लगे, हमारा जो मानसिक भाव ठीक उस तरह होता है जिस तरह से हम कभी चोटिल हुए हो और हम घने दर्द में हो, बड़े दर्द में हो, और वो नासुर से कम ऐसा दर्द नहीं होता है दोस्तों। ये वो अवस्था होती है जब हम अपने प्रिय को पाते हैं कि वो हमें इग्नोर कर रहे हैं, वो हमें नज़रअंदाज कर रहे हैं। जैसे आप एज में बड़े होते हैं तो आपके पेन भी उतने ही होते हैं साहब, और कहीं ना कहीं वो पेन आपको बदल रहा होता है। और आप किसी व्यक्ति के लिए यदि बहुत ज़्यादा दर्द ले रहे हैं तो एक दिन आप ये दर्द को विश्वास के रूप में भी देखेंगे, और कहीं आपका विश्वास कम होता रहा तो आप उस व्यक्ति के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा सोचकर उस व्यक्ति के लिए हमेशा अपने घर के दरवाजे, अपने मानसिक दरवाजे बंद कर देंगे। मानना यह है कि कभी भी ऐसा कुछ मत छोड़िए जो आपको प्रिय है, जो भी है आज है। जैसे मैं कहता रहा हूँ कि एक बीता हुआ कल आपके किसी काम का नहीं, उसका तो पछतावा होना नहीं चाहिए, लेकिन जो मौजूदा हालात, the present that you are living in is also called as a gift of God, तो इसको यदि आप छोड़ देंगे तो आप सिर्फ रिग्रेट करेंगे फ्यूचर में, क्योंकि फ्यूचर क्या लेके आता है, किसके लिए क्या लाता है, ये किसी को नहीं पता साहब। इसलिए जो है वो आज है, लेकिन जो करना है वो करना भी आज है, चाहे वो खुशी हो या फिर कोई प्रॉमिस हो, कोई कमिटमेंट हो या कोई एम हो, एस्पिरेशंस हो। अरुणिमा सिन्हा जी याद आती है। ये एक ऐसी आम आ, महिला हैं जिन्होंने एक बार अपने सफ़र में अपने आप को पाया कि उनकी सोने की चेन दो व्यक्ति मुठभेड़ में उन्हें चेन खींचते हुए ट्रेन से बाहर उन्हें फेंक देते हैं। इसी वजह से अरुणिमा सिन्हा के दोनों पाँव कट जाते हैं और जैसे तैसे वो जब बचती है और पाती है कि उनके दोनों पाँव नहीं है तो वो ऊपर वाले को इशारा करके कहती हैं कि हे भगवान, यदि तूने ये समय दिया है तो कुछ बड़ा करने के लिए दिया है। और उस बड़ेपन का आज अगर अरुणिमा सिन्हा को आप देखें तो वो दुनिया की सबसे ख्याति प्राप्त करने वाली माउंटेन क्लाइंबर है। और उन्होंने ना कि माउंट एवरेस्ट बट बल्कि कंचनजंगा जैसे पीक को कई बार चढ़ा है, सात बार वर्ल्ड रिकॉर्ड बना चुकी है। और ऐसे कई लोग हैं जो हमें आम लोगों की तरह हमारे बीच में होते हैं, लेकिन प्रोत्साहन वैसा ही देते हैं। तो ये वो कहता है कि अगर आज दर्द हो रहा है तो वो ले लो, क्योंकि अरुणा, अरुणिमा सिन्हा को बहुत दर्द हुआ था जब वो पहली बार आर्टिफिशियल लेग्स लेके पहली बार प्रैक्टिस करने गई थी। तो मेरे ख्याल से पंद्रह दिन के वो कैंप में हार्डली एक दिन या दो दिन चल पाई होंगी, लेकिन बाकी दिन पूरा कंप्लेन था। लेकिन उस पेन से वो बाहर आई और उस, उन्होंने अब तीसरे हफ्ते से जो ट्रेनिंग चालू की, वहाँ से उन्होंने कभी पलट के नहीं देखा। अरुणिमा सिन्हा जी को सलाम, इस कोट को सलाम, क्योंकि ये बहुत सिंपल कोट है और वो ये कहता है कि आज अगर तकलीफ़ होती है, जितना दर्द होता है सह लो, लेकिन कल जब आप आगे बढ़ोगे तो आपको लगेगा कि इस स्ट्रगल ने मुझे बेहतर ही किया है। और ये स्ट्रगल सबके ज़िंदगी में आता है, तभी तो लोग बेहतर होते जाते हैं। एक बात समझ लीजिए कि आप लोगों से मिलते हैं और लोग आपसे मिलते हैं, जितना आप सोशलाइज होते हैं, आप किसी न किसी मकसद से लोगों से मिलते हैं। अगर बेमकसद भी मिले तो एक बात तो तय है कि यदि आप उनसे मिले या वो आपसे मिले, बदलाव एक बहुत बड़ा चीज़ है जो आप में आने लगता है। मान लीजिए कि मैं कम बोलता हूँ और मैंने किसी ऐसे व्यक्ति से मुलाकात कर ली जो बहुत अच्छा बोलते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं बोलते हैं, अच्छा बोलते हैं, तो मेरी शुरुआत वहाँ से होगी, तो मैं उनके, उनको देखकर प्रोत्साहित होकर अपने आप में वो बदलाव ला सकता हूँ। तो जो बहुत सारी जो कमी हम में होती है वो हम दूसरों में देखते हैं और कहीं ना कहीं वो खूबी हम अपनाना चाहते हैं, इसीलिए ये कोट। आप क्यों अपने आप को किसी के लिए बदले और क्यों किसी की आलोचना अपने सिर ले लें? अगर कोई आलोचना करता है तो सबसे पहले ध्यान ये रखिए कि वो आपके लिए क्या मायने रखता है। यदि वो मायने रखता ही नहीं है तो फिर साहब आपको किसी बात की चिंता नहीं करना चाहिए। आप ना बदले, आप जो है वो रहे। अगर बदलाव करना ही है तो फिर आंतरिक बदलाव करें जिससे आपकी प्रगति हो, ना कि आप डीग्रो कर रहे हो। तो ये एक सच्चाई है दोस्तों कि आप किसी चीज़ को क्रिटिसाइज़ मत कीजिए। अगर आपको किस कोई लगता है कि आपको कुछ चीज़ पसंद नहीं है तो उसे कंट्रोल एटीट्यूड में रखिए, और किसी और को कुछ पसंद नहीं आता है तो भी ये समझ लीजिए कि उसको पसंद नहीं आता है, एक्सेप्ट कर लीजिए। और आप बार बार कहने से सिर्फ ये नहीं होगा कि वो व्यक्ति उस चीज़ को लाइक करना बंद कर लेगा, लेकिन आपको डिसलाइक करेगा, और वो डिसलाइक कभी भी हेट्रेड में बदल सकती है। कभी भी याद रखिए कि अपने ज़िंदगी में नयापन और वो फ्रेशनेस यानी ताजगी और नयापन, ये ज़िंदगी का सबसे बड़ा motivation है। और हम कई बार फंस जाते हैं, हमारे हॉबीज़ पुराने हो जाते हैं, हम मोटे हो जाते हैं शरीर से, लेकिन हमें डांस करने का शौक़ होता है। हम फिट रहने की कोशिश करते हैं लेकिन कभी जिम नहीं जाते, कभी एक्सरसाइज नहीं करते।
ऐसी बहुत सारी चीज़ें जो हम जहन में सोचते हैं लेकिन हम करते नहीं हैं। शायद ये कहावत उन्हीं के लिए है कि कभी भी कुछ चीज़ नहीं करने की बात आई है, कुछ नया करना हो ज़िंदगी में तो कर लीजिए, चाहे वो हॉबी हो या कोई काम को, काम के विषय में हो या फिर कोई ऐसी चीज़ हो जो सीख कर आप आगे बढ़ सकते हैं। क्योंकि जो आपको मालूम है वो मालूम है, जो नहीं मालूम है उसे तो जिज्ञासा के रूप में आपको हमेशा मालूम करते रहना चाहिए और सीखते रहना चाहिए। यही तो है ज़िंदगी में प्रगति पथ पर चलने का एक बहुत बड़ा मंत्र। हम खुद जिम्मेदार है, आप अपने खुद के दुनिया के रचयिता है, निर्माता है, तो उसको पर्सनली लेकर उसे विकृत ना होने दीजिए। उससे अच्छा ये है कि आप खुद इसके ऊपर आ जाए और पर्सनल ना होते हुए, सेंसिटिव ना होते हुए लोगों से खुला मिले और खुल दिमाग को हमेशा खुला रखे। जैसे कहते हैं ना, आलोचना अगर खुली रखे तो आपके लिए बेहतर बेहतरी लाती है, और यदि आलोचना को हम positive criticism and negative criticism, इसमें बहुत बड़ा फ़र्क होता है। नेगेटिव criticism आपको नीचे लेके जाती है और पॉजिटिव criticism आपको बनाती है। ये वही है, ऐसा ही कुछ इसके मायने है। सर्कल, इनर सर्कल होता है फ्रेंड्स, फैमिली और रिलेटिव्स का, वो बहुत कम होने लगता है। और कहीं ना कहीं जब ये कम होता है तो आपको बहुत ज़्यादा बोलने की आवश्यकता नहीं होती। जब आप बहुत ज़्यादा नहीं बोलते हैं तो आप बहुत ज़्यादा मायने रखते हैं। आपके वर्ड्स जितने कम हो उतने ही ज़्यादा मैटर करते हैं, क्योंकि आप बहुत कम बोलते हैं, लेकिन नपातोला बोलकर बोलकर आप बहुत सटीक कहते हैं। आप बहुत वैचारिक होते हैं और आपके विचार हमेशा से लोग सुनने के लिए तैयार होते हैं। जब आप प्रॉब्लम की तरफ देखोगे तो सिर्फ प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम नज़र आएंगे। प्रॉब्लम से फोकस हटाओ और पॉसिबिलिटी या सॉल्यूशन की तरफ ध्यान दो तो आपको मालूम पड़ेगा कि बहुत सारे यूं दरवाजे खुल जाते हैं। अपॉर्चुनिटी सिचुएशन से अराइज होती है, लेकिन सिचुएशन को प्रॉब्लम समझोगे तो हमेशा सिचुएशन प्रॉब्लमेटिक ही रहेगी। कोशिश ये कीजिए कि जहाँ पर प्रोबेबिलिटी है वहाँ पॉसिबिलिटी है, और प्रोबेबिलिटी ये कहती है कि सॉल्यूशन की तरफ देख बंदे, प्रॉब्लम की तरफ मत देख। हमेशा जब हम किसी अपने प्रिय को मिस करते हैं तो अचानक से आपके जो इमोशंस है, फीलिंग्स है, वो खुश होने की बजाय दुख में तब्दील हो जाते हैं। ये एक सच्चाई है दोस्तों। तो हम हमारे प्रिय को मिस ना करें, उससे अच्छा है कि हम हमारे प्रिय जितने भी है, चाहे वो दोस्त है, भाई बहन हो, अपने कोई भी रिलेशनशिप में हो, उनके टच में रहिए। आखिरी में जाते जाते मैं आपसे ये शब्द ज़रूर कहूँगा कि हमेशा एडवाइस उनसे लीजिए जिन्होंने सबसे ज़्यादा दुख, तकलीफ़, हार देखी है। सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट उनकी एडवाइस लीजिए और यकीन मानिए वो आपको कहीं ना कहीं एक रे ऑफ होप, जीने की राह ज़रूर दिखाएंगे। उम्मीद करता हूँ कि आज का ये टॉपिक थोड़ा सा अलग था और आपको आपके व्यवहारिक ज़िंदगी में, व्यवहारिक जीवन में कोई तो सोच का बदलाव लाएगा। आपका धन्यवाद और तमाम उन गुरुओं का धन्यवाद जिनकी वजह से मैं आज यहाँ तक हूँ। Good bye, God bless you all.